Hello students, welcome to my Mathur classes. Upon ITI electrician second year का टॉपिक पढ़ रहे थे इलेक्ट्रॉनिक्स। पिछले पहले मैंने तीन वीडियो अपलोड की थी बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स के नाम से। उसमें active passive component, P N type, P प्रकार, एन टाइप के पदार्थ और चालक, और अपने पी एन जंक्शन diode देखे थे, फॉरवर्ड बायस रिवर्स बायस देखे थे, टाइप्स ऑफ डायोड्स देखे थे और रेक्टिफायर सर्किट देखे थे, half wave, full wave and bridge rectifier. उसके बाद अभी उससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की है Transistor की, जिसमें भाई Transistor क्या होता है, उसका क्या वर्किंग होता है। तो मैंने आपको बताया था कि भाई Transistor क्या होता है कि इसमें तीन खंडों वाली युक्ति होती है, इस दो इसमें तीन पार्ट होते हैं और मीटर, बेस और कलेक्टर होते हैं। Transistor भी दो प्रकार के होते हैं, पी एन पी और N P N. P N P और एन पी एन भी दो प्रकार के होते हैं, बाईपोलर Transistor और यूनिपोलर Transistor. तो एन पी एन और पी एन पी Transistor के बारे में अपन ने पिछले वीडियो में देखा था कि इनका सिंबल क्या होता है और इसका ब्लॉक डायग्राम क्या होता है और इसका सर्किट डायग्राम क्या होता है। उससे बाद में अपन ने Transistor बायासिंग देखी थी कि भाई Transistor और ऑपरेशन मोड ऑफ ट्रांजिस्टर्स भी देख लेते और Transistor गेन भी देख लिया था। ये इन सब ट्रांजिस्टर्स के बारे में अपन ने देख लिया था। अब कुछ Transistor और है जो Special Transistor के नाम से होता है, उसके बारे में अपन देखेंगे। भाई UJT क्या होता है, FET क्या, आपने नाम तो सभी के सुनने हुए हैं, UJT, FET, SCR, MOSFET, TRIAC, DIAC, IC, इन सब के आपने नाम तो सुने हुए हैं। आज इन सब के बारे में अपन देख लेते हैं। सबसे पहले अपन देखते हैं कि UJT क्या होता है। देखो, जो आज मैं ये टॉपिक करा रही हूँ, ये आप पूरी वीडियो ज़रूर देखना क्योंकि पूरी आपके काम की है। तो सबसे पहले तो है UJT, इसका पूरा नाम क्या है, यूनी जंक्शन Transistor. सबसे पहले तो क्वेश्चन आता है कि इसकी फुल फॉर्म क्या है। तो यूनी जंक्शन Transistor जो आज मैं करा रही हूँ उसका फुल फॉर्म आता है या उसका डायम सिंबल आता है या इसके कितने लेयर होती है या इसके कितने टर्मिनल होते हैं, इनके बारे में ही आएगा। सबसे पहले है UJT, uni junction transistor. तो इसका पूरा नाम ये हो गया। ये सिंबल अपन देख रहे हैं, इसमें क्या है, बेस वन, बेस टू और ये एक अमीटर है। तो इसमें टर्मिनल कितने हो गए, तीन। तो इसमें तीन टर्मिनल होते हैं। पी एन जंक्शन एक होता है, इसमें लेयर कितनी होती है, दो लेयर होती है। जितने टर्मिनल होंगे उससे एक कम लेयर होगी।
इसमें क्या है, प्रतिरोध का मान पाँच किलो ओम से दस किलो ओम तक होता है। निम्न फ्रिक्वेंसी ऑक्सीलेटर के रूप में इसका प्रयोग टाइमर परिपथों में यूज लिया जाता है और एक रिलैक्सेशन ऑक्सीलेटर में भी इसका यूज करते हैं। अब आपके कंपटीशन एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है कि रिलैक्सेशन ऑक्सीलेटर के रूप में कौन सा Transistor यूज किया जाता है, तो कौन सा होता है, UJT Transistor है जो आपके रिलैक्सेशन ऑक्सीलेटर के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। समझ में आ गई बात। UJT पूरा नाम क्या है, यूनी जंक्शन diode. सबसे पहले I T I में तो इसका पूरा नाम आता है और या फिर इसके टर्मिनल कितने होते हैं, इसमें लेयर कितनी होती है, और इसका यूज I T I में बहुत कम पूछते हैं, परंतु जो कंपटीशन एग्जाम अपन दे रहे हैं उसमें इसका यूज दे देता है कि ये जैसे कि निम्न फ्रीक्वेंसी ऑक्सीलेटर के रूप में टाइमर सर्किटों में किसका प्रयोग किया जाता है, तो UJT का, या रिलैक्सेशन ऑक्सीलेटर के रूप में कौन से Transistor का प्रयोग किया जाता है, तो उसमें भी अपन लिख सकते हैं UJT का प्रयोग किया जाता है। फिर सेकंड आता है F E T, field effect transistor. F E T का पूरा नाम फील्ड इफेक्ट Transistor. देखो आपके इनमें से एक क्वेश्चन तो ज़रूर आएगा ही आएगा, और कंपटीशन एग्जाम जो देते हैं वो जो आज मैं वीडियो बता रही हूँ उसमें से दो क्वेश्चन उनके ज़रूर आएंगे ही आएंगे। FET का पूरा नाम फील्ड इफेक्ट Transistor. ये जो I T I कर रहे हैं उनके लिए भी इम्पोर्टेंट है, इनकी फुल फॉर्म याद करना। अब इसमें देखो ये इसका ये सिंबल वाला डायग्राम बना हुआ है, इसमें तीन टर्मिनल होते हैं। ये देखो एक ड्रेन होता है, एक सोर्स होता है और एक गेट होता है। इसमें ये दो तरह के होते हैं, एक एन चैनल और एक होता है P channel field effect transistor. तो आप देखना कि जो एन चैनल है उसके अंदर तीर का निशान अंदर होगा, परंतु पी चैनल है जो बाहर की तरफ होगा। देखो P N P और पी एन से थोड़ा सा उल्टा है, तो आप ढंग से देखना इसका। तो इसमें क्या है कि फील्ड इफेक्ट Transistor दो टाइप का होता है, एक एन चैनल और एक पी चैनल का होता है। इसमें तीन टर्मिनल होते हैं, एक ड्रेन, सोर्स और गेट। इसमें भी ड्रेन, सोर्स और गेट होता है। ये यूनिपोलर डिवाइस होती है। क्या होती है ये? यूनिपोलर डिवाइस है। और इसमें वोल्टेज कंट्रोल, इसको वोल्टेज कंट्रोल डिवाइस भी कहते हैं। इसमें जो टर्मिनल होते हैं वो तीन होते हैं, मैंने अभी बताया था, गेट, ड्रेन और सोर्स, ये तीन टर्मिनल इसके अंदर होते हैं। और इसका जो यूज होता है वो टीवी रिसीवर्स में, कंप्यूटर ऑसिलोस्कोप में आदि में पावर एम्पलीफिकेशन के लिए इसका यूज किया जाता है। और वोल्टेज वेरिएबल रजिस्टर के रूप में भी इसका प्रयोग किया जाता है। तो फील्ड इफेक्ट Transistor, इसका पूरा नाम क्या है?
शॉर्ट नाम क्या है? FET. और पूरा नाम क्या है? फील्ड इफेक्ट Transistor, ठीक है ना। फिर तीसरा आता है SCR, ये इम्पोर्टेंट है और ये बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है। SCR का पूरा नाम क्या है? तो SCR का पूरा नाम क्या है? Silicon control rectifier. SCR silicon control rectifier, या इसको अपन थायरिस्टर भी कहते हैं। SCR को अपन क्या कह सकते हैं? थायरिस्टर भी कह सकते हैं। ये इसका सिंबल है, देखिए डायग्राम, इसमें तीन होते हैं, टर्मिनल, एक एनोड, कैथोड और तीसरा होता है गेट। तो एनोड, कैथोड और तीसरा कौन सा होता है? गेट। ये कौन सा है? Silicon control rectifier. इसमें चार परतें होती है, जंक्शन तीन होते हैं, टर्मिनल भी तीन होते हैं और एनोड, कैथोड और गेट होता है। ये यूनिडायरेक्शनल डिवाइस होती है। इसका जो यूज होता है वो 100 एम्पेयर तक रेक्टिफिकेशन विद्युत धारा प्रदान करने के लिए किया जाता है और ज़्यादातर इसका प्रयोग, सबसे ज़्यादा प्रयोग SCR का ही किया जाता है। कहाँ कहाँ किया जाता है? डिजिटल सर्किट में रेक्टिफिकेशन के लिए, इग्निशन के लिए, AC DC motor में स्पीड कंट्रोल करने के लिए भी SCR का प्रयोग किया जाता है। तो आपके एग्जाम में ये आ सकता है सबसे पहले कि SCR का पूरा नाम क्या है। देखो शॉर्ट क्वेश्चन भी साथ साथ बता रही हूँ मैं, आप आपके कमेंट्स में आते हैं मैडम MCQ कराओ, MCQs कराओ, तो मैं आपको यही कहना चाहती हूँ कि पहले अपन पूरा डिटेल में पढ़ेंगे तभी अपन MCQs के जवाब दे सकते हैं। तो आप अभी मैं जो सिलेबस के हिसाब से पढ़ा रही हूँ आप प्लीज़ पढ़िए। मैं MCQs आपके थोड़ा पूरा सिलेबस होने के बाद मैं MCQs upload करूँगी, आप उसकी टेंशन मत करो। पर जब अपन MCQs करेंगे, अगर अपन पूरा चैप्टर नहीं करते हैं और MCQ करते हैं तो आपके मन में ये क्वेश्चंस आएंगे, डाउट्स आएंगे कि ये इसका उत्तर ये कैसे हुआ। तो ठीक है ना, तो पहले अपन पूरा प्रैक्टिकली पढ़ लेते हैं। जैसे आपके इंग्लिश में कैसे आता है, पूरा एक पैराग्राफ आता है, उसमें से अपन को क्वेश्चन के आंसर छांटने होते हैं। ऐसे कि ऐसा ही हमारा है, ये पूरा सिलेबस अपन करेंगे, पूरा चैप्टर अपन पूरा पढ़ेंगे तभी उसके MCQs का जवाब दे सकते हैं, क्योंकि एक एक बात के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और साथ साथ मैं आपको बताती भी रहती हूँ कि इसमें से इसका क्वेश्चन ये बनता है, तो आप भले राइट कर लिख सकते हो तो लिख सकते हो, नहीं तो मैं क्वेश्चन कराऊंगी। और अभी मैं यही कहना चाह रही हूँ कि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब कीजिए, पास में दिए हुए बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए ताकि सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। आप पूरी वीडियो देखिए, उसको लाइक और शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। कमेंट आप लोग करते हैं तो हमको बहुत अच्छा लगता है कि भाई बच्चों ने पढ़ाई की है और उनको क्वेश्चन दिमाग में आया कि मैडम आपने ये दिया है तो इसका क्या क्वेश्चन होगा। बहुत सारे बच्चे जैसे एसी थ्योरी या पॉलीफेज वाले क्वेश्चन वीडियो अपलोड की थी तो उसमें बहुत सारे क्वेश्चन दिमाग में आए थे कि मैडम इसका आंसर क्या होगा, तो मैंने इसके लिए एक वीडियो अलग से बनाई थी क्यू एंड ए के नाम से, जो उनके क्वेश्चन नहीं उनको डाउट्स थे उनके लिए एक मैंने वीडियो अलग से बनाई थी, आप उसको वही देख सकते हैं। जो सेकंड ईयर के बच्चे हैं वो कंटिन्यू वीडियो को देखते रहें, पढ़ाई करते रहें, और जिनके बैक बैक आई हुई है वो भी फर्स्ट ईयर की वीडियो देखते रहें, कभी भी एग्जाम हो सकता है। तो SCR का पूरा नाम क्या है? सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर। ये सिंबल दे दिया और पूछा कि ये किसका सिंबल है, तो किसका है? SCR का है, ठीक है। और इसका यूज कहाँ होता है? डिजिटल सर्किट में होता है, रेक्टिफिकेशन में होता है, इग्निशन में होता है, AC DC motor speed control करने के लिए होता है। इसमें तीन टर्मिनल होते हैं, एनोड, कैथोड और गेट, ये टर्मिनल होते हैं। जंक्शन इसमें तीन होती है और लेयर्स इसमें चार होती है। फिर नेक्स्ट आता है MOSFET, M O S M O S F E T. F E T का पूरा नाम तो अभी अपन ने पढ़ा था, फील्ड इफेक्ट Transistor, उससे पहले एम ओ एस आया, तो मेटल ऑक्साइड सेमी कंडक्टर क्या है? M O S F E T, metal oxide semiconductor field effect transistor. देखो आप जो कंपटीशन एग्जाम दे रहे हैं वो भी ये वीडियो पूरी अच्छे से देखना, इसमें से आपके दो या तीन क्वेश्चन तो आएंगे ही आएंगे। अब इसमें भी क्या है, MOSFET कहो या आई जी FET कहो, एक ही बात है। I G F E T insulated gate field effect transistor. तो इसमें भी ये तीन टर्मिनल हैं, ड्रेन है, सोर्स है और गेट है। ये सर्किट डायग्राम है, दो चैनल है इसमें भी, पी एन टाइप और पी टाइप चैनल है। तो इसका पूरा नाम ही आता है ज़्यादातर M O S F E T, metal oxide semiconductor field effect transistor या I G F E T, insulated gate field effect transistor. तो ये नाम आपको पूरे ध्यान रखने पड़ेंगे, डायग्राम दे देंगे ये किसका है ये अपन को देखना पड़ेगा। फिर आता है DIAC, D I A C, D I A C DIAC. DIAC का पूरा नाम क्या है? वैसे तो इसका पूरा नाम नहीं होता है और ना ही एग्जाम में पूछा जाता है, परंतु अपन इसका उत्तर दे सकते हैं। Diode फॉर अल्टरनेटिंग करंट या diode for AC, D I A C का diode फॉर एसी या diode for alternating current. AC का पूरा नाम क्या है? अल्टरनेटिंग करंट। अब इसके अंदर भी ये देखो डायग्राम दिया हुआ है, सिंबल दिया हुआ है इसका। इसमें दो जंक्शन होते हैं, तीन लेयर होती है। ये द्विदिशीय है या बाई डायरेक्शन डिवाइस है। इसमें क्या है, दोनों दिशाओं में कार्य करने वाला विशेष diode होता है जो DIAC कहलाता है। बाई डायरेक्शनल मतलब कि दोनों दिशाओं में ये कार्य करता है। इसमें ये है ये, और इसमें जो जंक्शन कितने होते हैं, दो जंक्शन होते हैं। लेयर कितनी होती है, तीन लेयर होती है। और इसमें इसका जो यूज होता है वो होता है ऑटो वाहन की डिपर प्रणाली में, वैद्युतिक मोटर की गति नियंत्रण प्रणाली में या सिनेमा प्रोजेक्टर में इसका प्रयोग किया जाता है। डिपर मतलब अपन क्या लाइट को लगबुझ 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 करते हैं, डिपर वो खड़ी रहती है गाड़ी कहीं पे भी सड़क पर तो अपन छोड़ देते हैं रात को, तो किस लाइट लगती लगबुझ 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 होती रहती है, दूर से लोगों को पता चले कि भाई हाँ यहाँ पे कोई गाड़ी खड़ी है, तो डिपर करती है प्रणाली में भी इसका यूज होता है। तो किसका यूज होता है? DIAC का यूज होता है। तो क्वेश्चन में आ जा आ सकता है कि भाई डिपर प्रणाली में कौन सी Transistor का प्रयोग होता है, तो DIAC का प्रयोग होता है, DIAC का वो diode फॉर एसी। ठीक है, फिर आता है TRIAC, T R I A C, triode for AC, triode for alternating current को हो या एसी कहो, एक ही बात होती है। अब इसमें ये भी, इसमें देखो तीन टर्मिनल है, इसमें एक main terminal one, main terminal two और गेट। क्या है? Main terminal one, main terminal two और गेट है। इसका जो यूज होता है, इसका जो यूज होता है वो डिजिटल सर्किट्स में होता है, पावर स्विचिंग में होता है। इसमें क्या होते हैं, दो जंक्शन होते हैं और तीन लेयर होती है। ये भी बाई डायरेक्शनल डिवाइस होती है। फिर नेक्स्ट आता है IC का पूरा नाम, इंटीग्रेटेड सर्किट। IC का पूरा नाम क्या है? इंटीग्रेटेड सर्किट। ठीक है, अब इसमें क्या होता है कि इंटीग्रेटेड सर्किट के बारे में अपन पूरा टॉपिक बाद में पढ़ेंगे। अब आता है bjt. BJT का मतलब होता है bipolar junction transistor. BJT का बताया था मैंने अभी, bipolar junction transistor BJT। मैंने आपको Transistor का जब वीडियो पढ़ाया था, बताया था, तो मैंने आपको बताया था कि भाई Transistor भी पीएनपी और npn transistor होते हैं और पीएनपी एनपीएन भी दो प्रकार के होते हैं, एक बाईपोलर Transistor और एक यूनिपोलर Transistor. तो बाईपोलर Transistor को पूरा नाम शॉर्ट में है bjt, इसका पूरा नाम भी आ सकता है bipolar junction transistor. तो इसमें ये भी क्या है, पीएनपी और एनपीएन दो प्रकार के होते हैं। इसमें करंट का जो फ्लो होता है वो क्या है कि होल्स और मुक्त इलेक्ट्रॉन्स दोनों आवेशों के द्वारा इसका संपन्न होता है। इसमें अगर होल्स नहीं हो, इलेक्ट्रॉन्स हो तो भी इसमें करंट फ्लो नहीं होगा, परंतु होल्स हो और इलेक्ट्रॉन्स नहीं हो तो भी करंट फ्लो नहीं होगा, क्योंकि ये आपस में रिएक्शन करके ही होल्स और इलेक्ट्रॉन्स दोनों आपस में ही क्रिया करते हैं, तभी करंट का फ्लो होता है। तो bipolar junction transistor होता है। इसके अंदर मैंने आपको बताया था कि विद्युत धारा का चालन है जो होल्स तथा मुक्त इलेक्ट्रॉन्स दोनों प्रकार के आवेश वाहकों के द्वारा उसमें होता है। और ये Transistor bipolar Transistor कहलाते हैं, पीएनपी और एनपीएन होते हैं। इसमें जो जंक्शन होते हैं दो होता है जंक्शन, टर्मिनल तीन होते हैं, अमीटर, बेस और कलेक्टर। इसमें जो लेयर होती है वो तीन होती है। जैसे पीएनपी Transistor है, जैसे ये देख लिया, P N P, P N P, ये तीन टर्मिनल है इसमें, अमीटर, बेस और कलेक्टर, ठीक है। तो तीन ले-, इसमें लेयर कितनी है, एक दो तीन लेयर है और टर्मिनल के एक दो तीन टर्मिनल है, बे-, अमीटर, बेस और कलेक्टर है। और इसमें अब जैसे पी एन पी Transistor आ गया तो इसके अंदर दो तो होंगे पी और एक होगा एन, ठीक है ना, लेयर में। और अगर एन पी एन है तो एन पी एन में क्या होगा, दो तो होगा एन और एक पी की लेयर होगी, तो तीन लेयर होती है इसके अंदर। और इसमें जो doping होती है, doping क्रिया देखो सबसे पहले सबसे हाई तो होती है इसकी मीटर की, मध्यम होती है कलेक्टर की और सबसे कम होती है बेस की, ठीक है ना। ई सबसे हाई, उसके बाद कलेक्टर और फिर बेस। तो क्वेश्चन में आता है कि doping किसकी हाई होती है, तो क्या है कि देखो साइज के हिसाब से तो मैंने आपको बताया था, साइज के हिसाब से तो मैंने आपको बताया था कि बेस सबसे छोटा होता है, कलेक्टर सबसे बड़ा होता है और अमीटर इससे अल-, अलग होता है, ठीक है ना। परंतु यह साइज नहीं, doping में पूछ रहा है, तो doping जो होती है अमीटर की सबसे ऊंच होती है, कलेक्टर की मध्यम होती है और बेस की सबसे कम doping होती है। तो ये क्या BJT transistor, bipolar junction transistor था। diode का भी अपन एक बार वापस देख लेते हैं कि भाई diode क्या है। तो diode क्या है, पीएन जंक्शन होता है, इसमें दो टर्मिनल होते हैं, यूनिट जंक्शन यूनिडायरेक्शनल डिवाइस होती है, इसके अंदर लेयर दो होती है, डिप्लेक्शन लेयर भी होती है, और जिसको अपन अवशेष क्षेत्र कहते हैं कि भाई जैसे मैंने आपको बताया था कि ये पीएन जंक्शन है, ये, ये है जैसे पी टाइप और ये एन टाइप Transistor है। अब इसके अंदर क्या होता है कि यहाँ पे भी बहुत सारे ये होल्स इधर जाते हैं और ये इलेक्ट्रॉन्स आते हैं इधर, तो इधर क्या बहुत सारे ये एक क्षेत्र बन जाता है, उसको अपन क्या कहते हैं, अवक्षय क्षेत्र कहते हैं या डिप्लेक्शन लेयर कहते हैं। तो इसमें क्या होता है कि लेयर्स तो दो होती है, एक तो पी टाइप की और एन टाइप की, परंतु जो डिप्लेक्शन लेयर होती है वो एक ही होती है, क्योंकि जंक्शन एक ही होता है, तो ये डिप्लेक्शन लेयर भी एक ही होती है। और इसका जो यूज होता है एसी को डीसी में रेक्टिफायर करने के लिए ही इसका यूज होता है डायोड्स का। अब जो अपन ने पढ़ा था आज कि भाई क्या क्या पढ़ा था कि विशिष्ट प्रकार के ट्रांजिस्टर्स देखे थे कि भाई अलग-अलग प्रकार के Transistor देखे। उसमें सबसे पहले अपन ने देखा था कि UJT, FET, MOSFET, SCR, DIAC, TRIAC, IC और bjt, ये सब क्या है, सॉलिड स्टेट डिवाइस के नाम से भी है। या तो आप इसको सॉलिड स्टेट डिवाइस कहो या इनको विशिष्ट प्रकार के Transistor को एक ही बात है। तो सॉलिड स्टेट डिवाइस में अपन ने पढ़ा था, diode देखा, bjt देखा, FET देखा, जे क्या MOSFET देखा, UJT देखा, DIAC देखा, TRIAC देखा और IC के बारे में अपन ने देखा है। DIAC और TRIAC और ये भी है, ट्रायड और पेंट्रोड और diode इनके वाल्व के नाम है। तो वॉल्व के बारे में अपन अभी नहीं पढ़ा है, अब पढ़ेंगे। तो ये आप ये देखिए और आप पूरी वीडियो देखोगे तभी आपको सारी चीज़ समझ में आएगी। अब नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उससे पहले मैं आपको कहना चाहती हूँ, Instagram, टेलीग्राम और Facebook पे भी मेरा अकाउंट है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर उन सब की लिंक दी हुई है, आप जाके उनसे ज्वाइन कर सकते हैं। Instagram पे ड्राइंग के सिंबल्स अपलोड होते हैं, Facebook पे वीडियो अपलोड होती है, आप उनको ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ में मैं ये भी कहना चाहती हूँ, व्हाट्सएप में जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही व्हाट्सएप की लिंक है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं।